Brought to you by Tecno Spark 20 series smartphones.
सुल्तानपुर की सांसद और बीजेपी उम्मीदवार मेनका गांधी वैसे तो करोड़पति हैं, लेकिन 5 साल सांसद रहते हुए उनकी आय 10 करोड़ रुपए कम हो गई। मेनका गांधी ने 1 मई को यूपी की सुल्तानपुर लोकसभा सीट से नामांकन किया और अपने एफिडेविट में उन्होंने अपनी संपत्ति का जो ब्यौरा दिया है उसमें उनकी संपत्ति कम हुई है। 2024 में दिए गए शपथ पत्र के मुताबिक यानी कि एफिडेविट के मुताबिक पिछले 5 सालों में तकरीबन 10 करोड़ रुपए उनकी दौलत घटी है। एफिडेविट के मुताबिक मेनका गांधी के पास 48,500 रुपए नगद है। बैंक खातों में 16 करोड़ 43 लाख रुपए जमा है। वहीं 23 करोड़ 30 लाख रुपए के कई कंपनियों के शेयर भी हैं। बीमा पॉलिसियों में 77,92,000 रुपए उन्होंने इन्वेस्ट किए हैं। इसके अलावा उनके पास मौजूद जेवरात और सोना चांदी की कुल कीमत 2,82,24,000 है। आपको बता दें कि मेनका गांधी हथियारों की भी शौकीन है। उनके पास एक राइफल है जिसकी कीमत 40,000 रुपए है और उनकी कुल संपत्ति अभी तक की 43 करोड़ 43 लाख रुपए से ज्यादा है। पीलीभीत में साल 2014 में नामांकन के समय उनकी चल और अचल संपत्ति करीब 36 करोड़ रुपए थी। 5 साल के बाद यानी कि साल 2019 में उनकी संपत्ति बढ़कर 53 करोड़ 75 लाख रुपए हो गई, लेकिन अब 2024 में उनकी कुल संपत्ति घटकर 43 करोड़ रुपए रह गई है, यानी कि 10 करोड़ की कमी आई है। चुनावी एफिडेविट के मुताबिक मेनका गांधी के ऊपर बैंकों की 1,27,37,520 रुपए की देनदारी है। मेनका इनकम टैक्स भी भरती है, लेकिन करोड़ों की हैसियत होने के बावजूद उनके पास कोई गाड़ी नहीं है। हालांकि मेनका गांधी के पास 3 किलो 415 ग्राम सोने के जेवरात हैं। उनके पास करीब 85 किलो चांदी भी है। दोनों की कीमत एफिडेविट में 1,52,86,743 रुपए बताई गई है। अपने एफिडेविट में मेनका गांधी ने बताया कि उन्होंने हिमाचल प्रदेश के सोलन जिले में स्थित the Lawrence school Sanawar से 1972 में इंटरमीडिएट की परीक्षा पास की थी। आपको बता दें कि संजय गांधी की मौत के बाद इंदिरा और मेनका में विवाद हुआ था, जिसके बाद साल 1981 में मेनका हमेशा के लिए वो घर और संपत्ति छोड़कर चली आई थी, जिसमें पूरा परिवार मिलजुल कर रहता था। उस वक्त मेनका गांधी के पास प्रॉपर्टी नहीं थी, लेकिन अब वो करीबन 83 करोड़ रुपए की मालकिन है, यानी कि राहुल गांधी की छोटी मां 83 करोड़ की मालकिन है। लेकिन इस बीच जब मेनका गांधी ने वो घर छोड़ा तो गांधी परिवार के बीच की जो कड़वाहट है वो दशकों पुरानी आज भी कहीं ना कहीं नजर आती है। आज भी सोनिया गांधी और मेनका गांधी कभी एक दूसरे से बात करती नहीं नजर आती हैं। एक ही परिवार के होने के बावजूद भी राहुल, प्रियंका और वरुण गांधी भी कभी साथ नहीं देखे गए। कहा जा सकता है कि संजय गांधी की मौत के बाद ही गांधी परिवार बिखर गया था। News Tak ब्यूरो।